जैहिंद वंदे मात्रम आप सभी का एकवार फिर से विजेपथ एजूकेशन के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में हार्दिक स्वागत है आज मैं आपके सामने एक वार फिर से जुट चुका हूँ अक्टूबर दोहजार फिर से का करन्ट अफिर लेके जिसको हम बाइलेंगूल फोम में अंडर्स्टैन करेंगे साथ में October 2023 के जितने भी MCQ और One Liner Question है उनको भी हम discuss करेंगे तो आप सभी के लिए आज की class most important रहेगी इससे पहले हमने August और September महीने की भी हमने current affair की एक complete video जो है वो आपको application और YouTube के माधिम से provide करवाई है तो आप हमारी application को download करें साथ में इसकी PDF भी वहाँ से आप easily download कर सकते हैं तो जल्दी से एक बार आप हमारे साथ जुड़ जाएए हमारी जो class है आज की October 2023 current affair की वो start होने वाली है एक बार वीडियो को आप share जरूर कर दीजिए अपने friends में पिर आज के इस session को हम start करेंगे तो देखिए current affair हमारे लिए most important है क्योंकि अब जितने भी exam हिमाचल में हमारे conduct होने वाले है चाहे HRTC का exam है December में होगा उसके बाद जितने हमारे PGT का exam है अगर हमारा commission आता है जो भी हमारे upcoming exam है चाहे हमिरपूर chain board हो या फिर हमारा शिमला board हो हमिरपूर chain board की जगा आप राजी चैन आयोग आया है तो या फिर शिमला अगर board हो जतने भी exam हमारे होने वाले हैं उन सभी के लिए हमारा national international current affair जो है वो most important रहेगा unique question आप से पूछे जाएंगे साथ में advanced level के question उसमें रहेंगे तो आज का session हमारे लिए important है जल्दी से वीडियो को like करेजिए और session हम start करेंगे तो देखी सबसे पहले है हमारे पास यहाँ पर October 2023 का हम जो है वो current affair यहाँ पर discuss करेंगे यह आप सभी के लिए useful है अगर आप defense exam दे रहे हैं SAC exam के लिए banking railway या all state government exam हर किसी exam के लिए आपके लिए current affair जो है वो most important है आज किस class में इंडिया और international जितने भी हमारी world level पे question हमारे बनते है current affair के उनको हम discuss करेंगे So start करते हैं आज किस class को सबसे पहला question हमारे पास रहेगा सबसे पहला question है question number one हमारे पास रहेगा थोड़ा सा description level का भी question हमने डाला है जिसे एक line आपके पास भी होगी उसकी थोड़ी सी description भी होगी second form में हमारे पास mcq question रहेंगे और third जो हमारी form रहेगी उसमें आपकी one liner question रहेंगे इसकी complete PDF जो है वो आपको application के उपर हमारे मिल जाएगे देखिए पहला question है चल रहे रिन पुनर गठन के भी श्रलंका के IMF bailout में देरी का सामना देखिए आप सबी जानते हैं श्रलंका जो है वो एक रिन से जो है वो जूज रहा है उसके पास fund की जो है वो काफी जादा कमी है इसकी वज़ा से वहाँ पर महंगाई भी जो है वो काफी जादा हो गई है तो antrastri mudra course जो है उससे 2.9 अरव डोलर के रहत पैकेज की श्रलंका को जो है दूसरी किश्रत देने में जो है वो देरी हो रही है तो इस बज़ा से क्योंकि जो क्या है आपको यह पास यहाँ पर दिया गया है antrastri mudra course यह जो fund है world level fund कौन प्रोवाइड करवाता है तो IMF antrastri mudra course जो है यह आपको fund प्रोवाइड करवाता है श्रलंका को जो है यह fund मिलना है कितने अरव डोलर का 2.9 अरव डोलर का fund जो है वो किसको मिलेगा श्रलंका को मिलेगा तो स्रलंका पिछले साल इतिहास के सबसे खराब आर्थिक संकट से प्रभावित हुआ था आप सभी जानते हैं काफी जादा चीजें जो है वो स्रलंका की जो गोर्वर्मेंट है उसने फ्री कर दी थी उसके बाद वहाँ पे जो है वो काफी जादा महेंगाई बढ़गी वहाँ पे संकट आ गया जो fund था जो पैसा था उस country का वो सारा का सारा खतम हो गया उसके बाद वहाँ पे जो है वो काफी जादा दिक्कतों का जो है वो सामना वहाँ को वहाँ पे करना पड़ा था इंडिया ने भी काफी जादा help जो है वो स्टाइम पे शेलंका की दी थी तो ये इसके लिए आप बाकी description जो है इसको read कर सकते हैं second question देखिए green office space में बेंगलूरू सबसे आगे most important question है क्यूंकि 2019 के बाद 2023 में जो है वो इसमें बड़ोतरी आई है इसलिए question ये हमारे लिए important बनता है green office space में बेंगलूरू जो है वो सबसे आगे आया है बारत में 2019 के बाद देखी कितने percent की वो बृद्धी देखी गई है तो total जो है वो 36 percent की वो बृद्धी देखी गई है इसमें किया बताया गया है कि भारत में ग्रीन पर्मानित कारेले स्टोक 2019 के बाद 36 प्रतिशत से अधिक बढ़कर लगबग 342 मिलियन हो गया है यह important line है हमारे लिए और यह question इसलिए important है क्योंकि भारत में जो है वो कौन सा हमारा राजिया आप बोल सकते हैं 2023 में 36% की जो है वो बृद्धी यहां पे green office space में जो है वो देखने को मिली है next question number 3 हमारे लिए रहेगा बनमाली अगरबाल बने Tata Advanced System के chairman तो अभी हाल ही में Tata Advanced System जो है जिसको हम T-A-A-S-L के नाम से जो है उनके नये chairman जो है वो बनाये गए है हमारे जो जितने भी हमारे question बनते हैं उसमें आपके एक question ऐसा पूछा जाएगा हमारे नई chairman कौन बनाये है नीति-ायों के chairman कौन है या फिर कोई नया member अगर appoint किया गया है या फिर किसी company में एक नया chairman अगर बनाया गया है तो उसके related आपके एक question जो है वो important बनता है तो Tata advanced system के नहीं chairman बनाये गए है उनका नाम है बर्मानी अगरबाल बर्मानी अगरबाल है अगरबाल जो Tata Suns के ब्रिस्ट सलहकार है और Tata Electronics के अध्यक्ष भी हैं ये किसका स्थान लेंगे ये भी आपको ध्यान रखना है विजे सिंग जी जो थे वो पहले उसके chairman थे उनकी जगा पे अब कोना हैं बर्माली अगरबाल आए हैं जो की Tata advanced system के जो है वो ने chairman होंगे देखिए नया question question number fourth ये विश्व कप के लिए भारती team का एलान देखिए ये question अभी आपके लिए जो है वो थोड़ा सा पुराना हो जाएगा क्यूंकि आपको जो class मिल रही है वो आपको October के मन्त में जो है वो आपको class मिल रही है लेकिन आप यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि ये जो आपकी team बनी है ये जो भारत की एक team बनी है ये हमारे October के last में आपको जो है वो class मिलेगी हमारे इस October के current affair की लेकिन ये अभी जो है हमारे जो match है वो continue way में है वाइस को हमारा जो है वो match हो गया धरमशाला में जो match था उसके पहले भी जो इंडिये ने कही सारे match के लिए तो इसके लिए जो है वो इसकी team जो है वो बनीगी ये question आपके लिए जो है वो थोड़ा सा पुराना है बस आप ये थोड़ा सा ध्यान हो रहा है भारत में हो रहा है कहां से कहां तक चलेगा 11 अक्टूबर से 12 नवंबर तक ये भारत में आयो जित किया जाएगा ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है भारत के जो team है उसके captain कौन है तो रोहिद शर्मा जो है वो उसके क्या है captain है नेक्स्ट कोईशन देखिए important question और नया question थोड़ा सा unique level का है जाडूदान पहल ने India book of records में बनाई अपनी जगह most important question देखिए driving training and research institute जो है SP Singh वहां के जो है वो principal है उन्होंने कहा कि प्रतिस्टिक India book of records में एक नया स्थान जो है वो उन्होंने हासिल किया है और वो स्थान क्या है विशेश रूप से उनके अभीनव जाडूदान पहल के माध्यम से जो रास्ट्र बानी स्वच्छ भारत अभियान के साथ उसको जोड़ा गया है जाडूदान क्या है एक पहल एक मुहीम चलाई गई है और किसके रिगार्डिंग है किस से रिलेटिड है वो यह हमारी रिलेटिड है स्वच भारत अभियान से उसके लिए जो है इन्होंने इंडिया बुक आफ रिकोर्ड्स में जो है वो अपना नाम जो है वो दर्ज करवाया है यह चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है और स्पी सिंग ने 2014 में परधान मंतरी नरेंदर मोदी द्वारा स्वच भारत अभियान की शुरुआत के साथ जाडू दान पहल जो है वो शुरू की गई थी तो परधान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने दो अक्तूबर 2014 को स्वच भारत अभियान जो है वो स्टार्ट किया था उसी को देखते देखते जो है वो एस्पी सिंग जो की यूपी एसार टीसी जो एक इंस्टिटूट है वहां के प्रिंसिपल है उन्होंने भी एक नही एक नई पहल जो है वो चलाई उसका नाम रखा गया जाडू दान और उसके पहल जो है वो उन्होंने इंडिया वो कॉफरी कोर्स में अपनी एक अलग जगा जो है वो बनाई है उसके बाद नेक्स्ट कोईशन क्या है F by 24 के बजट अनुमान के 36 प्रतिशत तक पहुंचा सरकार का राज कोश्किय घाटा इंपोर्टेंट कोईशन है देखी 2023 के पहले 5 महिनों में केंदर का राज कोश्किय घाटा बारशिक लक्षे के 36 प्रतिशत तक पहुंच गया है तो हमारी जो सेंटर गोवर्मेंट है वहाँ पर भी क्या चल रहा है घाटा चल रहा है आप सभी तो जानते ही हिमाचल में तो पहले से ही हमारा क्या है पहले से ही सरकार जो है वो क्रोडों के हिसाब से हजारों क्रोडों के हिसाब से क्या चल रही है लोस पे चल रही है तो वैसे हमारी जो center government है वो भी क्या कर रही है वो भी किस में चल रही है लोस में चल रही है इसमें बताया गया है कि कितना घाटा जो है वो सरकार को जो है वो हुआ है तो 36 प्रतिशत तक जो है वो सरकार का राजकोश की घाटा जो है वो नीचे चला गया ह देखी नेक्स्ट क्या है अब रुई सियांग जांग 2013 का ससस्त्र रामनुजन पुरुषकार जो है वो दिया जाएगा तो इसमें बताया गया है कि कैलिफोर्निया बिशप इद्याले के गनित के सहाएक प्रोफेसर है एसिस्टेंट प्रोफेसर है उनका नाम क्या है रुई सि जांग जांग इंपॉर्टेंट क्यों है क्योंकि देखने में यह पता चल रहा है कि चाइना जैसा यहां पर नाम है लेकिन इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इनको इंडिया के जो मैथेमेटिशन थे रामानुजन उनके नाम के ओपर जो एक अवोर्ड बना है उनको ज पॉइंट है कहां पर ये जोब करते हैं तो ये जो रूई सियांग जांग है ये कलिफोरनिया उनिवस्टी में जो है वो गणित के मैथ के असिस्टिंट प्रोफेसर है इंपोर्टेंट कोईशन है और उसके आद आप ये देखी कि क्या-क्या अवोर्ड में जो है वो मिलता है वो भी पता होना चाहिए 10,000 अमेरीकी डॉलर इनको दिया जाता है नगत पुरुशकार 20 दिसंबर और 22 दिसंबर के दोरान गणी तक श्री निवास रामानूजन के ग् पताया गया है इंडिया के काफी फेमस एक मैठेमेटीशन रहे थे रामानूजन उनकी जो एक मुवी है वहां से भी आप काफी ज़्यादा यूट्यूब के उपर पॉपुलर है उनके जो शॉर्ट वीडियो सहां वो भी आप सर्च कर सकते हैं रामानूजन मैठेमेटिक की एक काफी famous जो है वो एक mathematician जो है वो माने जाते हैं पुरे भारत में उसके बाद next question देखिए यूरो जोन में मुदरा सफीती कम होने से बड़ी ECB की चिंता तो यूरो जोन में मुदरा सफीती लगवग दो वर्शों से अपने सबसे निचले स्थान पर गिर गई है जो European Central Bank के लिए संभावित राहत कोश परदान करती है इसके दरवरिदी चकर को जारी रखने के बारे में जो है वो एक सबाल भी उठाया जाता है यह थोड़ा सा आपके लिए अलग question है लेकिन आपको जो है वो इसकी आप basic details जो है वो यहाँ पर understand कर सकते हैं next अब थोड़े से जो भी हमने अभी description में हमने पढ़ा उसके साथ साथ हम जो है वो इसके साथ साथ MCQ भी लगाएंगे ताकि हमारा जो perfection है वो थोड़ा सा level जो है हमारे knowledge का थोड़ा सा increase हो जाए ठीक है आपको जादा याद रखने की ज़रूरत ना पड़े देखी पहला question क है हाल ही में अनुबाद दिवस कब मनाया गया इंटरनाशनल ट्रांसलेशन डे कब मनाया गया यह हम कब मनाते हैं 30 सितंबर को मनाते हैं अक्टूबर होने से पहले हमने last क्या मनाया था कौन सा डे मनाया था 30 सितंबर को international translation डे अनुबाद का मतलब होता है जैसे हिंदी से इं करके हमारी help करता है उसके लिए एक translation day जो है वो पूरे word में मनाया जाता है तब मनाया जाता है 30 सितंबर को मनाया जाता है और काफी important जो है ये day जो है वो माना जाता है इसकी आपको बताया गया है कि इसको पहली बार जो है 1991 में और mainly किस purpose के लिए है विश्व सांती को बढ़ावा देने के लिए विश्व सांती यानि कि international peace के लिए जो है ये day जो है वो मनाया जाता है next question है हाल ही में किस राज्य के उमलिंगला fashion run ने दुनिया के सबसे अधिक उन्चाई पर fashion show का record बनाया है तो कहां पर बनाया है देखिए किस राज्य के उमलिंगला यहाँ पर थोड़ी सी mistake है क्योंकि ये UT की बात की गई है राज्य नहीं आएगा UT आएगा यहाँ पर union territory है तो प law ने समुदर तल से 19,024 feet की उन्चाई पर विश्व की सबसे उन्ची मोटर बेल सरक पर international fashion runway का आयोजन जो है वो किया गया था तो कहां पर यह हुआ है लदाख में हुआ है नाम आपको याद रखना है उमलिंग law यह दुनिया की सबसे उन्ची जगा पर आयोजित fashion show रहा इ question important है, unique है और bird level का question है क्योंकि दुनिया में सबसे highest पर दुनिया में सबसे अधिक उन्चाई पर जो नया fashion show का जो record बना है वो कहां पर बना है लदाख में यानि कि हमारे भारत में बना है next question देखिए, यहाल ही में किसे बुसान फिलम के फैस्टिबल में स्कूप के लिए जो है वो नामंकित किया गया था, किसे नामंकित किया गया था, तो क्रिश्मा तन्ना को जो है वो यहाँ पे नामित किया गया था, यह चीज भी आपके लिए important है, यहाँ पर उनकी picture जो है वो दी गई है, आप देख सकते हैं, और इनका जो famous show था, वो भी यहाँ पर बताया गया है, सास कभी बहु थी, यहाँ से काफी ज़ाद जो famous जो हैं, वो यह हुए थे, उसके बाद है, हाल ही में किसे UPSC का सदस्य जो है, वो newt किया गया है, यह भी आप देख सकते हैं, हम यहाँ पर बोल सकते हैं, तो UPSC का नया सदस्य किसे बनाए गया है, दिनेश दासा को जो है, वो, स्वरी, दास आए गया यहाँ पर, दिनेश दास को जो है, वो यहाँ पर बनाए गया है, UPSC यानि कि संग सेबा, संग लोग सेवा आयोग UPSC इसके जो है वो एक नए सदत से जो है वो बनाए गए है और UPSC के अध्यक्ष कोन है वो भी दिये गए है डॉक्टर मनोज सैनी इनके द्वारा जो है इनको ये जो स्चप्त है वो दिलाई गई थी next question देखिए हाल ही में किसने स्वच रक्तदान में विश्व भर में record बनाया है तो आपको यहाँ पर बताना है कि आसा कौन सा राज्य है जिसने स्वच रक्तदान में पूरे वर्ड में पूरे विश्व में जो है वो एक नया इतिहास जो है वो रचा है तो वो कौन सा है वो है उत्राखंड उत्राखंड में क्यूंकि देखिए ये भी आपका बर लेवल का कोईशन है पूरे विश्व में हमारा इंडिया का कहीं ना कहीं पर नाम जो है वो आ रहा है उत्राखंड राज्य सरकार इन दोनों स्वेचिक रक्तदान को लेकर करवाया है देखिए एक नया कोईशन हमें यहाँ पर सीखने को मिला हाल ही में किसने स्वेच रक्तदान में विश्व भर में रिकोड बनाया तो वो बना उत्राखंड लेकिन उत्राखंड हमारे देश का भी ऐसा पहला राज्य बन गया जिसने स्वेचिक रक्तदान के पर दर्ज हुआ है, next question देखिए, हाल ही में गनित के क्षित्र में उलेकनिय योगदान के लिए 2023 सास्त्रा रामनुजन पुरुषकार के लिए किसे न्यूक्त किया गया है, अभी हमने understand किया कि रामनुजन कौन थे, रामनुजन जो थे वो एक famous mathematician थे, पूरे bird level पे उनको जाना जाता था, उन्होंने जो है वो एक numbers के उपर जो है वो काफी जादा काम किया था, थोड़ा आप उसके बारे में, उनके बारे में search जो है वो कर सकते हैं, YouTube के उपर काफी जादा, उनकी short videos आपको मिलेंगी, लेकिन रामनुजन एक essay mathematician थे, उनके नाम के उपर पूरे भारत मे जो है वो mathematical day जो है, national mathematics day जो है वो मनाया जाता है, आप comment करके जरूर बताएं कि national mathematics day कम मनाया जाता है, और किसकी याद में मनाया जाता है, वो भी आपको बताया है, रामानुजन जी की याद में जो है वो math day हम मनाते हैं, तो ये अबोड किस से, किसको जो है वो सम्मानित किया जा रहा है तो रुई क्यांग जो को तो यह जो है वो कैलिफोर्निय यूनिवस्टी में जो है वो एसिस्टेंट प्रोफेसर हैं मैथेमेटिक्स के ठीक है जी नेक्स्ट कोशन देखिए हाल ही में भारत और किस देश ने समाजिक सुरक्षा समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं तो भारत के साथ किस अन्य देश ने समझोते के ओपर हस्ताक्षर किये हैं और कौन सा समझोता है और वो है आपका social security, समाजिक सुरक्षा के ओपर एक नया समझोता किया गया है, कौन सा देश है Argentina, तो भारत और Argentina ने एक समाजिक सुरक्षा समझोते पर बहुत स्ताक्षर किये है Argentina में भारत के देखी, राजदूत कौन है राजदूत कौन है, दिनेश भाटिया, यहाँ पर आप देख सकते हैं यह देखिए आप इनका नाम जो है वो यहाँ पर देख सकते हैं क्या नाम है? Argentinam है, जो भारत के राजदूत है, उनका नाम क्या है? दिनेश भाटिया, यह चीज़ भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है next question देखिए हाल ही में किसने लड़कियों और लड़कों के बीच लेंगिंग समानता को बढ़ावा देने के लिए CS CRII I O पोर गुड लॉंच किया है तो यह किसके द्वारा लॉंच किया गया है इनका नाम है धर्मेंदर परधान जो कि हमारे भारत के Education Minister है और इनके द्वारा जो है वो इनके द्वारा जो है वो CRII O पोर गुड जो है वो लॉंच किया गया है किस चीज के लिए लॉंच किया गया है यह भी आप देख सकते हैं लेंगिंग समानता को बढ़ावा देने के लिए थोड़ा से इसके बारे में अंडेस्टाइट करते हैं केंद्री मंत्री श्री धरमेंदर परधान ने लड़कियों लड़कों के बीच लेंगिंग समानता को बढ़ावा देने के लिए जो है वो CRII I O फोर गुड लॉंच किया है इस कारेकरम का शुभरम जो है वो एहमदाबाद के नरेंद्र मोधी स्टेडियम यहां से भी आपके लिए कोईशन बन सकता है दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम कहां पर स्थित है भारत में स्थित है और उस स्टेडियम का नाम क्या है नरेंदर मोधी स्टेडियम जो की एहमदबाद गुजरात में स्थित है UNICEF और भारती क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के सेहोग से जो है वो लॉंच किया गया है भारती क्रिकेटर और ICC UNICEF फुट गुड्ड सेलिब्रिटी समर्थक श्रीमती समरिती मन्थानाने जो है वो यहां पर इस कारिकरम में जो है वो भाग लिया था तो पॉश्चन यहां से काफी जादा हमारे लिए बनते हैं क्योंकि धर्मेंदर परदान के हैं एजुकेशन मनिस्टर हैं और साथ में यहां पर नरेंदर मोधी स्टेडियम की भी बात की गई जो दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम है और एक और चीज़ यहां पर बताईगी कि यह किसके द्वारा स्टार्ट किया गया है यह जो एक नया आप बोल सकते हैं एक लेंगिक समानतों को बढ़ावा देने के लिए एक सरकार के द्वारा जो है वो एक प्रोसेस चलाया गया तो धर्मिंदर प्रधान जी ने जो है उसको स्टार्ट किया था नेक्स्ट थोड़े से वन-liner question के ओपर discuss करते हैं काफी easy question है हाल ही में अंतरास्टी अनुवाद दिवस कब मनाया गया देखिए अभी मैंने आपको बताया International Translation Day कब मनाया गया 30 सितंबर को International Peace के लिए जो है वो हम इसको मनाते हैं next question अब थोड़ा सा जो हमने चीज़ें पीछे अभी तक हमने पढ़ी description form में पढ़ी उसके साथ MCQ form में पढ़ी अब वहां से आपकी जो है वो revision हो जाएगी कुछ नए question देखने को मिलेंगे और कुछ जो है हमारे पुरानी question से जो है वो हमें क्या हो जाएगी revision हो जाएगी तो देखिए अगला question क्या है किस company के सहसंस्थापक अश्वनी दानी का निदन हुआ है तो कौन सी company के सहसंस्थापक ते अश्वनी दानी Asian paints के Asian paints हमारा भारत जो है उसको use करता है Press Trust of India के अध्यक्ष के रूप में कौन चुने गए है most important question most important के एन शांता के एन शांता को किसके अध्यक्ष के रूप में चुना गया है Press Trust of India उससे पहले मैंने आपको जो है वो Tata के ने अध्यक्ष जो है वो भी मैंने आपको बताए थे नेक्स देखिए हाल ही में किस राजे सरकार ने स्कूलों में तो अरित शिकायतों के समाधान के लिए एप लौँच किया है अगर स्कूलों में अगर कोई शिकायत आती है तो ये किस के दौरा लौँच किया गया है दिल्ली के दौरा दिल्ली राज़ नहीं है यूटी है इसको थोड़ा सा प्रेक्ट करेजिए क्योंकि आपके question में इस प्रेक्षें किसके हैं CBDT के नेक्ट कोईशन देखिए भारती भाषा उत्सप कारेक्रम किस सहर में आयोजित किया गया था तो भारती भाषा उत्सप जो है वो लखनव में आयोजित किया गया UP में जो है वो इसका Ayojin जो है वो हुआ है next question है हाल ही में किसने antrastri home textile शिकर समयलन की मेजवानी की है तो किस शहर ने international यानि कि antrastri home textile शिकर समयलन की जो है वो मेजवानी की है तो वो की है बारा नसी ने UP जो है वो हमारा काफी important state रहा है Current Affair के session में Next question देखिए Next question है देखिए विश्व स्तर पर सुंदरवन के जलवाईव परभाब को उजागर करने के लिए भारत और कौन सा देश एकत्रित हुए हैं सुंदरवन, सुंदरवन डेल्टा जो है यह हमारा भारत का डेल्टा है पूरे विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा भी कौन है सुंदरवन डेल्टा है और इसके साथ कौन सा देश जो है भारत के साथ कौन सा देश लगता है सुंदरवन के साथ बंगलादेश लगता है तो इसके जलवाईव परभाब को उजागर करने के लिए भारत और बंगलादेश के बीच एक नया समझोता जो है, हाल ही में हुआ है next question हाल ही में किस राज्य में एक इकरित आयूश बोर्ड का गठन किया जाएगा, किस राज्य में एक इकरित आयूश बोर्ड का गठन किया जाएगा, मतलब कि जो पूरे हमारी country को जो है वो represent करेगा, तो उसका गठन कहाँ पर किया जा रहा है, UP में किया जा रहा है, UP से काफी जादा हमने question understand किया है, ने question हमारे यहाँ पर बने है तो UP जो है वो हमारे लिए most important रहेगी, next question देखिए, किसे ASCI के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है, तो सोगत गुपता, सोगत गुपता जो है वो ने अध्यक्ष बनाए गए हैं, ASCI के, next ये भी हमने पढ़ा, UPSE के ने सदस्य कोन बनाए गए है डॉक्टर दिनेश दास जो है वो एक ने सदस्य बनाए गए है, UPSE के पिछले जो भी हमने चीज़ें रीड की, उनी को हम क्या कर रहे है फोड़ा सा रिवाइज कर रहे है next, हाल ही में T20 क्रिकेट में सबसे तेज अर्ध शतक का रिकॉर्ड किस खिलाडी ने बनाया है तो दिपेंदर सिंग एरी के द्वारा यह नया रिकॉर्ड बनाया गया है next, देखिए उमलिंग लाव फैशन रन ने दुनिये के सबसे अधिक उन्चाही पर एक नया फैशन शो का रिकॉर्ड बनाया है और यह रिकॉर्ड कहां पर बनाया गया है लगदाख में बनाया गया उसके बाद हमारे यह English के हमारे notes रहेंगे अगर आप banking की अगर आप त्यारी कर रहे हैं तो आप ज़्यादा English को ही prefer करते हैं यह हमारे bilingual notes हमारे रहते हैं bilingual form में आपको PDF जो है वो मिलेगी मैंने Hindi का जो first face था उसको मैंने cover कर दिया इसके बाद यह आप इसको जो है वो one by one read कर सकते हैं बिल्कुल translation की गई है कोई भी नहीं इसमें addition नहीं है जो चीज़ हिंदी में दी गई थी वही आपके पास English में रहेगी तो आप इसको जो है वो prefer कर सकते हैं इसमें भी आपके लिए पहले यह देखिए description form में आपके question रहेंगे और उसके बाद जो है आपके question रहेंगे MCQ की form में जैसे मैंने आपको बताया था international translation day जो है वो कब मनाया गया 30 सितंबर को मनाया गया यही आपके पास जो है वो bilingual form में भी यह चीज़ें जो है वो रहेंगे उसके बाद bilingual आपकी PDF के साथ साथ आपको इसमें MCQ one-liner question सारे के सारे आपको देखने को मिलेंगे पहले हिंदी form में हमने one-liner question को understand किया यह आपके पास English में आपके MCQ जो है वो रहेंगे ठीक है अब यह हमारा first phase जो है वो cover हुआ साथ में हम second phase इसका start करेंगे वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही एक आप लाइक आप जरूर करें और comment करके जो मैंने आपसे question यहाँ पर भूचा था national mathematics day उसका answer आप जरूर दें क्योंकि इंडिया के लिए जो है वो आपको यह जानना जरूरी है famous mathematician रहे थे रामानूजन उनके लिए जो है वो एक हमारी तरफ से जो है वो एक जानकारी हमें जो होनी चाहिए क्योंकि हम Einstein यह फिर बाहर के Newton जो भी हमारे scientist है उनको हम जानते लेकिन इंडिया के जो famous scientist हैं रामानूजन जिन्होंने काफी important discovery की थी उनके बारे में जानना हमें काफी जादा जरूरी है next देखिए description form में हम understand करेंगे लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा विजेपत गॉर्मेंट अप अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है विजेपत गॉर्मेंट एक्जाम प्रेपरेशन अप अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो प्ले स्टोर के उपर जा के आप अप को डाउनलोड कर सकते हैं साथ में जिस भी चीज के आप त्यारी कर रहे हैं जैसे कि SSC का है आपके पास आप अगर टैट की तियारी कर रहे हैं अगर कोई छोटा बच्चा जो सैनिक स्कूल या फिर नवोदे की अगर तियारी कर रहा है तो उसके लिए भी हमारा ये एप जो है वो आपके लिए helpful रहेगा इसमें हमारी paid classes आपको मिलेंगी साथ में हमारी test series वो भी आपको यहां पे इसके साथ मिलेंगी नेक्स देखिए question number first हमारा रहेगा second phase का Asian Games 2023 रोहन बोपन्ना और रितुजा भोंसले ने टैनिस में जीता स्वंड पदक important question है Asian Games 2023 हुई है important session उसका भी आपको separate class उसकी आपको देखने को मिलेगी विजेपत education की तरफ से और भारत ने काफी अच्छा योगदान जो है वो Asian Games में दिया है भारत की जोली में एक और gold जो है वो आया है table tennis में किसको मिला है यह आप देख सकते हैं रोहन वोपन्ना और रितुजा भोंसले की जोडी ने mix double event में भारत को क्या दिलाया है gold दिलाया है यह आप इसका score देख सकते हैं उसके साथ साथ कबड़ी के player थे हमारे काफी famous विशाल भार्दौ आज हिमाचल के रहने वाले हैं उसके बाद शुश्मा बर्मा हैं उनको भी क्या मिला है अपरियंका नेगी है उनको भी क्या मिला है gold medal जो है उनको मिला है in Asians games में नेक्स देखिए बायू सेना तीन लाग करोड के हथियार खरीदेगी important question अब यह important है क्यों पहला तो यह कहां से खरीदेगी और दूसरा बायू सेना के अध्यक्ष कौन है तो इसके लिए important question रहेंगे तो सेनने संपतियों के सुदेशी करण पर एक और बड़ा जोर देते हुए भारती बायू सेना ने घोशना की है कि वो धाई से तीन लाग करोड रुपे की जो क्या करेंगे हथियार जो है वो लेंगे काफी बड़ी परियोजना है 83 बिमानों के साथ-साथ 97 अतिरिक्त बिमान जो है वो अधिक रहन करने की भी घोशना जो है वो की गई है और एक बिमान जो है वो यहाँ पर बताया गया है 130 MKI लड़ाकू बिमान को अपग्रेड करने की योजना जो है वो बनाई गी है यहाँ पर आप कोमेंट कीजिए यह जो इमेज लगाई गी है यह किसकी इमेज है क्योंकि आपके एक्जाम में कुर्शन किसी भी तरीके से पूछा जा सकता अभी मैंने आपको यहाँ पर बायू सेना के जो हेड हैं चीफ हैं उनके बारे में तो नाम नहीं बताया लेकिन फोटो लगाया है क्योंकि इस में पीडियाफ बनाने का मतलब भी यही है कि अगर आपका पॉर्शन अगर यहाँ से अगर कोई चीज कवर नहीं हो जी है डिटेल में जो लिखी है तो कुछ चीज आप खुद भी उसको जो है वो अन्डेस्टेंड करें अगर खुद आप कोई चीज अगर सर्च करेंगे ढूंडेंगे तो आपको काफी जादा अच्छे तरीके से वो चीज जो है वो याद रहेगी थोड़ा सा होमवर्क मैंने दिया है दो कोईशन अभी तक मैंने आपको दी पहला नैशनल मैथेमेटिक्स डे और एक सेकंड कोईशन ने दिया कि ये इमेज इसकी है थोड़ा सा कमेंट करके आप ज़रूर बताएं नेक्स देखिए दिल्ली के मुख्य मंत्री ने पंदरा सूत्री शीत कालिन पर्दूशन योजना का अनावरंड किया तो दिल्ली में काफी ज़्दा पोल्यूशन है दिल्ली के सीम है अर्विंद केच्रिवाल जी सर्दियों के दौरान रास्ट्री राजधानी मैं बायू पर्दूशन से निप्टने के लिए पंदरा सूत्री शीत कालिन कालियोजना की घोशना जो है वो इनके द्वारा की गई है और इसमें इन्होंने ये बताया है कि राज्यों से ये सुनेश्चित करने की अपील की गई है कि जरनेटर सेट के उप्योग को रोकने के लिए 24 गंटे विजली के आपूर्ती जो है वो की जाएगी उन्होंने ये भी बताया है कि बायू बनबत्ता प्रवंधन आयोग या केंदर सरकार को एक बैटक बुलानी होगी ताकि एक सियुक्त योजना जो है वो बनाई जा सके अब देखी इंपोर्टेंट लाइन एक और बताई गई कि पिछले वर्ष की तुलना में पराली जलाने से 30 प्रतिशत की कमी जो है वो आई थी किसमें कमी आई थी दिल्ली का जो पोल्यूशन हुआ था उसमें पराली जलाने से पिछले वर्ष की तुलना में जो है वो 30% की कमी जो है वो देखी गई थी तो उसके लिए एक वार फिर से परदूशन के लिए 15 सूत्रिय सीत कालीन परदूशन यूजना का अरविंद केजरिवाल जी के द्वारा एक अनावरंड किया गया है नेक्स्ट कोशन है अजे जडेजा बने अफगानिस्थान क्रिकेट टीम के मेंटर इंपोर्टेंट कोशन है अजे जडेजा भारत के महान की लाड़ी है और ये अफगानिस्थान क्रिकेट टीम के एक नए मेंटर के रूप में जो है वो गोशित किये गए हैं मेंटर यानि की जो इनको एक मोटिवेशन दे उनको एक उत्साह दे जीतने के लिए यहाँ पर बतायाएगा बर्ड कप 2023 पांच अक्तूबर से 19 नवंबर तक भारत में होने वाला है यह भी चीज आपको ध्यान में रखनी है जो हमारा बर्ड कप हो रहा है क्रिकेट बर्ड अजे जडेजा को अपने टीम का मेंटर न्यूक्त किया है तो यह भी important लाइन आपके लिए है अफगानी स्थान क्रिकेट टीम के द्वारा अजे जडेजा को उनका एक टीम का मेंटर जो है वो बनाया गया है Next question के उपर आते हैं, जम्मू कश्मीर ने 100% खुले में सोच मुक्त प्लस मोडल का दर्जा हासिल किया है, important question most important क्योंकि जम्मू ऐसा पहला राजिय या फिर केंदर शाशित प्रदेश हम बोल सकते हैं, ऐसा पहला राजिय केंदर शाशित प्रदेश बना है, जिसने 100% खुले म सोच मुक्त प्लस मोडल का जो है वो दर्जा हासिल किया है, अगर मैं हिमाचल की बात करूँ, तो सबसे ज़ादा हिमाचल को जो है वो जाना जाता है, जैसे की एक scheme चलाई गई थी, उजवला योजना जो है वो हमारी भारत की एक important scheme है, जिसके तहत गरीब लोगों को जो है वो LPG के जो हैं वो connection दिये जाते हैं, तो धूए से मुक्त पहला राज ये कौन सा बना है, हिमाचल बना है, लेकिन 100% खुले में सोच मुक्त का जो दर्जा हासिल किया है, वो किस ने किया है, जमू एंड कश्मीर ने ये हासिल किया, तो देखी इसमें बताएगे, सवच्छ कश्मीर ने हासिल की है, और इसमें बताएगे, 20 जिलों के 285 ब्लोकों ने अपने सभी 6,650 गामों को plus model, ODF plus model के नाम से जो है, वो खोशित, यह तो काफी बड़ी एक मुहिम जो है, वो जम्मू कश्मीर के द्वारा चलाई गई थी, स्वच्छता ही सेबा, और इसके लिए उनको जो है वो ये, उन्होंने अपने एक नाम जो है एक नया एक इतिहास जो है वो रचा है, जम्मू कश्मीर ने, नेक्स्ट कोईशन देखिए, ऐस्टेलिया में मिली 1.5 करोड साल पुरानी मकडी, इंपोर्टेंट है, ये भी कोईशन थोड़ा सा, थोड़ा सा आप इस मकडी का नाम, इसका सैंपल खोजने वाले डॉक्टर साइमन मेकलूस्की के नाम के उपर रखा गया है, ट्रेपडोल मकडी जो है, इसका जिवाशम जो है, वो कहां पर मिला है, आस्टेलिया में मिला है, और किसके दौरा खोजा गया है, डॉक्टर साइमन मेकलूस्की, ठी Next question है, Global Indian Award पाने वाली पहली महिला बनी सुधा मूर्ती, तो Global Indian Award किसको मिला है, सुधा मूर्ती को मिला है, एक नया question क्या बनता है, ये Award पाने वाली पूरे भारत की पहली महिला जो है वो बने गई है, Award में इनको पचास हजार डॉलर जो है वो दिये गए हैं, ये भी important question आपके लिए यहाँ पे बनता है, Next question, नोसेना के उप प्रमुख बने 22 एड्मिल तरुन सोबती, तो नोसेना के ने उप प्रमुख बनाए गए है, उनका नाम क्या है तरुन सोबती, ये यहाँ पे थोड़ी सी आप इसको detail को understand कर सकते हैं, भारती नोसेना ने मुख्य नोसेना के रूप में इनको कारेभार दिया गया है, नाम क्या है इनका तरुन सोबती है, 35 साल से अधिक की इनके पास जो है वो experience है और 1 जुलाई 1988 को भारती नोसेना में कमिशन किया गया था, जो एक ऐसी यात्रा शूरू करेगा, उनकी समुद्रीक शेतर में एक प्रतिस्ट नेता बनने के लिए उनको देखा जाएगा, तो काफी बड़ी उपलब्दी जो है बुन के द्वारा हासिल की गई थी, उनी के लिए जो उसी के लिए उसको ध्यान में रखते हुए इनको जो है, वो नोसेना का नेया उपरमुख जो हो बनाया गया है, अब थोड़े से one-liner question को understand करेंगे, हाल ही में विश्व प्रकृति दिवस कब मनाया जाता है, तो तीन अक्तूबर को पूरे बर्ड में जो है वो प्रकर्ति दिवस जो है वो मनाया जाता है, next question देखिए, हाल ही में किस राजे सरकान ने जाती सर्वेक्षन के आंकडे जारी किये हैं तो जाती के अधार पर ऐसा कौन सा पहला राज ये बना है जिसने जनगर्ना की है तो किसने की है बिहार ने की है किसके दौरा की गई बिहार के दौरा की गई दोहजार त्रेइस का important question है क्योंकि जनगर्न अभी तक हम किसको मानते हैं, 2011 की जनगर्ना को मानते हैं, 2011 के बाद 2021 में जनगर्ना होनी थी, लेकिन करोना काल की बज़े से 2021 में जनगर्ना नहीं हो पाई, लेकिन बिहार ने अपनी जाती जनगर्ना जो हैं वो करवाई है, कब करवाई है, 2013 में करवाई है, नेक्स देखिए, अजे जडेजा को किस देश की cricket team के mentor के रूप में न्युक्त किया गया है यानि कि उनको motivate करें उनको guide करें तो किसको न्युक्त किया गया है अजे जडेजा जी को किस team में न्युक्त किया गया अफगानिस्थान की team के द्वारा न्युक्त किया गया नेक्स्ट रहाल ही में अंतराश्टिट टैनिस हौल और फेम के लिए नमंकित होने वाले पहले एशियाई ब्यक्ति कोन बने हैं ये भी आपके लिए इंटरनेशनल लेवल का करण्टेफिर का कोशन बनता है पहले यासे ब्यक्ति बने हैं एशियाई ब्यक्ति, एशियाई ब्यक्ति की बात कर रहे हैं, मतलब कि भारत भी उसमें आता है, जो भी एशियन हमारी कंट्रीज हैं, उसमें अंतराश्री टैनिस, हाल ओफ फेम के लिए नामित होने वाले पहले ब्यक्ति कौन बने हैं, उनका नाम है, गेंडर पेस, तो ये भारत के दिगज खिलाडी और कई Grand Slam Tournament के विजेता रहे हैं, टैनिस के खिलाडी हैं और भारत के रहने वाले हैं, इसलिए कोईशन इंपोर्टेंट है, पूरे एशियन जो हमारी एशिया है, एशिया महादीप है, उसके पहले आसे भी एक्ति बने हैं, इसलिए कोईशन हम भी कब मनाया जाता है, तीन अक्तूबर को ही ये मनाया जाता है, नेक्स देखिए, थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं, तीन अक्तूबर को जर्मन एकतदिवस मनाया जाता है, और इस दिन को टैग डियर डूरेशन आइन हेड, इस नाम से भी जो है उसको जाना जाता है नेक्स्ट कोईशन प्रधानवंतिरी नरेंदर मोदी ने 3 अक्तूबर 2023 को किस राजे के विकास को बढ़ावा देने के लिए 8000 करोड रुपे से अधिक की कई विकास परियोजनाओं की अधारशिला रखी और रास्ट को समर्पित किया तो कौन सा राजे बना है तेलंगाना राजे जो है वो बना है भारत का सबसे नया राजे भी कौन है तेलंगाना है इसको जो बनाया गया था दो जून 2014 में जो है वो इसको बनाया गया था जब ये भारत का 29 राजे के रूप में इसको नुक्त किया गया था Next question है, हाल ही में military nursing service ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है, तो 98 स्थापना दिवस जो है, वो मनाया गया है, जो medical core है, military की, army की, उसने, sorry, military की, तो उसने जो है वो nursing service में अपना 98 स्थापना दिवस उनके द्वारा मनाया गया नेक्स देखिए विशो पशू कल्यान दिवस कुछ अलग तरीके के युनीक कोईशन आपको देखने को मिलेंगे, ऐसे नहीं कि पुराने ही कोईशन आपके बारबार एक्जाम में पूछे जाएंगे, हमारा हीमाचल का नया राजी चैन आयोग आपसे कोईशन पूछेगा, शिमला बोड आपसे कोईशन पूछेगा, तो लेबल और त्यारी आपकी दोनों हाई होनी चाहिए, तब ही आप अपना एक्जाम जो हैं वो क्रैक कर सकते हैं, तो यह कम मनाया जाता है, विशो पसू कल्यान दिवस, चार अक्तूबर को मनाया जाता है, बाकी बेसिक डिटे भी करूंगा, केरल में करोना वाइरस का पहला मरीज जो है वो देखा गया था, नेक्स्ट कोश्चन हाल ही में उत्तर परदेश सरकार कहां पर हर घर सोलर अभियान शुरू करेगी, तो हर घर पाटशाला अभियान जो है, वो करोना काल में हीमाचल का था, और हर घर सोलर आप हमेशा टच में रखें, क्योंकि UPA का ऐसा राज है, जहां से अनलिमिटिड आपके कोश्चन करंट अफेर के आपको देखने को मिलेंगे, देखी, नेक्स्ट, ICC, अब पुरुष क्रिकेट बर्ड कप दोहजार त्रेज में, अफगानिस्तान टीम ने किसे मेंटर के र गया है, किसके साथ समझोता किया गया, यहां पर बताया है, अल एतिहात, पेमेंट्स के दौरा जो है, वो समझोता किया गया है, नेक्स्ट है, बंडे, विशोकप दोहजार त्रेज के सुभंकर का नाम क्या रखा गया है, ब्लेज और टॉंग, यह चीज इंपोर्टन्ट ह कहीं पर भी आपको देखने को नहीं मिलेगी, यह कोशन, कहीं पर भी आपको ना देखने को मिलेगा, ना सुनने को मिलेगा, यहां से आप इस कोशन को हिट करेंगे, बंडे, विशोकप दोहजार त्रेज, जो अभी हाल ही में चला है, उसका सुभंकर का नाम क्या रखा गय मतलब कि उसका जो एक टाइटल नेम है क्या रखा गया है, बलेज और टॉंक उसका नाम रखा गया है, मोगी जी, बोवेडी, लुइस, इब्रूस और एलेक्सी, आई, एमिकोब को किस खोज के लिए रसाइन विज्ञान का नोबल प्राइस दिया गया है, देखी, कैमिस्ट् स्टेडी करते हैं, जो हमारा material science की branch है, उसमें हम इसको understand करते हैं, 2013 में इन तीन व्यक्तियों को जो है, latest की बात करूँ सबसे last इंडिया को nobel prize कम मिला है तो 2019 में मिला है अभी जीत बेनेर जी को economics में total 6 श्रेणियों में nobel prize दिया जाता है 2019 जो है वो इंडिया का last है उससे पहले 2014 में मिला था I think के लास सत्यारती जी को थोड़ा आप सर्च कर सकते हैं 2019 के बाद इंडिया को अभी तक nobel prize नहीं मिला है next देखिए हाल ही में किस देश के दक्षिन पूर्व एशिया की पहली speed railway बहुष उधगाटन किया गया है बहुष जो है एक rail का नाम है याद रखने आपको बहुष जो है एक rail का नाम है इंडोनेशिय के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया है next बिश्व वंक 2013-24 में भारत की GDP growth rate कितना प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है तो बिश्व वंक ने 6.30 प्रतिशत का अनुमान जो है वो लगाया है KVIC ने किस IIT में ने खादी इंडिया आउटलेट का उधगाटन किया है तो कहां पर किया है IIT दिली में इसका उधगाटन किया गया है next हाल ही में 2023 का चिकित्सा का Nobel Prize किसको मिला है चिकित्सा का यानि कि Medical में बायो के क्षेतर में किसको ये दिया गया है Medical Science में कैटलीन कारी को और डू बीसमैन को देखी मैक्सिमम हम Nobel Prize जो है वो सर्फ तीन लोगों को ही हम दे सकते हैं यहाँ पर जो Medical का मिला है वो कितने लोगों को मिला है सर्फ दो लोगों को ही मिला है नेक्स देखिए 2023 का Nobel पुरुषकार किसमे रसाइन के एक्षेतर में किसको किसको मिला है तो तीन लोग है मोवी जी, बोवेडी, लुइस, इब्रूस और एलेक्सी, आई, किकी मोव तो Nobel Prize 2023 की एक पूरी लिस्ट जो है वो आगी है हर साल इसको जो है वो 10 दिसंबर को दिया जाता है लेकिन अभी तक इनके नाम जो है वो खोशित हो गए है 10 दिसंबर को इनको ये अवोड दिया जाएगा कोमेंट करके बताइए कि Nobel Prize कहां पर दिया जाता है कौन सी कंट्री में दिया जाता है नेक्स है ICC ने किस Cricket Legend को बंडे विशुकप 2023 का Global Ambassador बनाया है तो किसको बनाया है सचिन तंदूलकर को बनाया गया है ये question भी आपके लिए important बनता है देखी नेक्स सेशन हमारा Current Fair का ये रहेगा तो इसको भी आप थोड़ा सा रीड कर सकते हैं ये हमारा सारा English में ही हमारा ये material रहेगा उसके साथ साथ हमारी ये फाइल रहेगी यहाँ पर है लास्ट सेशन है हमारा ये खुड़ा सा इसको understand करते हैं हाँ ये है HL बायुसेना को सौंपेगा पहला Light Homeback Aircraft तो देखिए ध्यान में रखना है HL जो company है वो किसको aircraft सौपेगी बायुसेना को कौन सा है Light Combat Aircraft ठीक है बेंगलूरू में दो सीटों बाले इस बीमान को LCA Tejas को जो है वो सौंपा गया है ये चीज आपको ध्यान में रखनी है पर मैंने आपसे भारती बायुसेना के जो चीफ है उनका चित्र बताया था यहाँ पे उनका नाम दिया गया है Air Chief Marshal B.R. Chodhary वो जो चित्र था वो किसका था B.R. Chodhary जी का वो चित्र था ठीक है Next Question देखिए PM स्वयम निधी ने 50 लाग Street Benders को कवर करने का लक्ष प्रापत किया है PM स्वयम निधी जो एक योजना है उसके तहट 50 लाग Street Benders को जो है वो कवर करने का लक्ष जो है वो प्रापत कर लिया गया इस स्कीम के द्वारा पचास लाग का जो लक्ष था वो हासिल कर लिया है नेक्स्ट S.A.W.F. U19 पाकिस्तान को हराकर भारत बना सेफ अंडर 19 फुटबोल चेंपिन्शिप जीता आठमा खिताब तो लाइन से ही क्लेर हो रहा है कि सेफ U19 में जो किसका किसका मुकाबला हुआ था पाकिस्तान और भारत का मुकाबला हुआ भारत ने वहाँ पे जीत हासिल की और उसके बाद कौन सा नंबर का खिताब जीता आठमे नंबर का खिताब जो है वो वहाँ पर भारत ने जीता है नेक्स्ट भारत के बी निर्मान क्षेतर में कि बिर्धी तर पर सितंबर में 5 महिने के निचले तर पर तो देखिए यहाँ पर मैंने पहले भी बात की कि हमारी Center government जो है वो कही न कही पर घाटे पर जा रही है 36 percent का lowland जो है वो देखा गया तो वैसे ही यह सितंबर में जो है वो पांच महीने के निचले स्तर पर यहां पर आगी है Coca-Cola इंडिया ने छोटे पैक के लिए 100 प्रतिशत पुना, दवीनी करण, P.E.T. बोटले पेश की तो देखिए आपसे question यह पूछा जा सकता है कि आसी कौन सी company है जिसके द्वारा नहीं बोटले ऐसी बनाई गई है जो की 100% हम उसको reuse कर सकते हैं उसका 100% हम reuse कर सकते हैं तो वो है Coca-Cola India Company Coca-Cola India Company, next दिपिका, पलिकल और हरिंदर पाल संदू की जोडी ने मचाया धमाल, मलेशिया में मलेशिया नहीं है, खिलाफ असकास mix double में जीता gold medal, तो दिपिका और हरिंदर पाल संदू ने जो है वो final में, यहां पर मलेशिया नहीं आएगा, मलेशिया ही आएगा, तब ही मैं सोचों कि कुछ शाहिद, यहां पर मलेशिया ही आएगा, तो मलेशिया में इनको क्या मिला है, gold medal मिला है, यह चीज़ भी आप यहां पर ध्यान में रखें, नेक्स्ट, प्रेटन मंत्राले ने नई दिली P.A.T.A, travel mart 2023 का जो है वो उधगाटन किया है, नेक्स्ट, अर्जुन मुंडा ने देहरदून में चोथे EMRS राष्ट्री सांस्कृतिक और सहितिक उत्सब कला 2023 का उधगाटन किया है, तो अर्जुन मुंडा के द्वारा ये उधगाटन किया गया, राष्ट्री सांस्कृतिक उत्सब उत्सब 2023 का, और कहां पर हुआ, देहरादून में ये उत्सब जो है वो हुआ है, नेक् सेप्टमबर को मनाया जाता है, पांच सितंबर को राष्ट्री शिक्षा दिवस होता है, और पूरे बर लेवल की बात करें, तो पांच अक्तूबर को राष्ट्री शिक्षा, इंटरनेशनल टीचर डे मनाया जाता है, भारत सरकार ने UIDAI के परमुक का कारेकाल कितने वो बढ़ा दिया गया, उनका नाम क्या है, अमित अगरवाल जहें, जिनका कारेकाल एक साल के लिए वो बढ़ा दिया है, नेक्स्ट, पैसिफिक एशिया ट्रेवल, एस्सोचेशन ट्रेवल मार्ट 2023 का आयोजन कहां पर किया गया है, तो कहां पर किया गया है, नई दिल्ली में Sky Ocean जो है वो किया गया है Next भारती है State Bank के अध्यक्ष कोन है जिनका कारेकाल August 2024 तक बढ़ा दिया गया है तो दिनेश खारा Important question है भारत में सबसे ज़्यादा ब्रांचे किसकी है SBI की है State Bank of India की और इसका पुराना नाम अगर बात करें Imperial Bank of India का पुराना नाम है और इसके जो at present time जो इसके chairman है उनका नाम के है दिनेश खारा तो question आपके लिए important रहेगा Next question देखिए दिपिका पलिकल और हरिंदरपाल संदू की जोड़ी ने जो है वो किसमे स्वनपदक जीता है तो game बताईगी है squash में इनको जो है वो ये award जो है वो मिला है एशियाई खेलो में इनको जो है gold medal से समानित किया गया हाल ही में अनात बच्चों के लिए योजना बनाने वाला पहला राज ये कौन सा बना है देखिए हिमाचल का कही ना कही नाम पर आया है सुक्विंदर सिंग सुक्व का भी world level पर कही ना कही नाम आया है हिमाचल अनात बच्चों एवं अन्य बंचित बर्गों के मदद के लिए कानून बना कर ये योजना जो है वो लागू करने का देश का पहला राज ऐसा बन जाएगा आपने दो-तिन दिन पहले जो है वो ये न्यूज पढ़ी होगी जो गिरी राज पत्री का है उसमें ये काफी फ्रेंट पे ये न्यूज आई थी कि सुक्व सरकार में जो है वो एक नहीं योजना जो है वो स्टार्ट की है अनात बच्चों के लिए साथ में जो भी सिक्षा प्रापत कर रहे बच्चे 48 अनात बच्चों को फीज छात्राबास के रूप में 15 पॉइंट 52 लाख रुपे तह था मासिक यानि कि महिने के खर्च के लिए 11 पॉइंट 52 लाख रुपे जो है वो दिये जाएंगे तो हिमाचल ऐसा पहला राज्य बना है जिसने अनात बच्चों के लिए एक नहीं योजना जो है वो शुरू की है नेक्स्ट कोईशन भारत के पहले सोलर रूफ साइक्लिंग ट्रैक का उदगाटन कहां पर किया गया है हैदराबाद में करिवीज और सर्विस रोड के बीच आउटर रिंग मोड पर ये स्थित ट्रैक जो है वो 24 घंटे जो है वो खुला रहेगा और पूरे देश को पूरे बर्ल लेवल पर इस साइक्लिंग समुदाय को जो है एक निया बढ़ावा जो है वो हां से मिलेगा नेक्स देखिए पी-म स्वैम निधी योजना ने कितने लाख स्टीट वेंडर्स को कवर करने का लक्षा हासिल कर लिया अभी हमने पड़ा 50 लाख जो है इसका जो है एक कवरेज जो है वो पूरी हो गई है अब ये योजना है क्या तो देखिए यहां पर बताया गया कि जो रहडी या पट्री वाले जो है उनको क्या करता है लोन प्रोवाइड करवाता है यानि कि ये जो पी-म स्वैम निधी योजना है ये क्या करता है लोन प्रोवाइड करवाता है जो भी छोटे-छोटे काम करते हैं, जैसे रहडी-फेडी बारे होते हैं, उनको क्या करता है, लोन प्रोवाइड करवाता है, तो 50 लाख जो लोग हैं, उनको जो है, इसने एक लक्ष जो है, वो अपना किया है, हासिल किया है. नर्गिस महमदी को सम्मानित किया गया है, शांती की बात कर रहे हैं, 1989 में दलाई लामा जिनका नाम है, तेंजिन ग्यात्सो, जो की हिमाचल के धरमशाला में रहते हैं, वायर डैबल पे काफी पॉपुलर हैं, उनको 1989 में नोबल प्राइज से सम्मानित किया गया था, और वो केश में उनके द्वारा जो है, वो काफी अच्छा योगदान जो है बो दिया गया, उस गेम में काफी बड़ी परदर्शन किया, नेक्स्ट परधान मिंतरी नरेंदर मोधी ने किस राजे में हाइट एक स्पोर्स ट्रेनिंग सेंटर का उधगाटन किया, तो मध्य ब्रोड कास्टिंग डिवल्पमेंट के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया, तो भारत को चुना गया, देखिए, G20 का अध्यक्ष भी किसको बनाया गया था, भारत को, वैसे ही, एशिया, पैसिफिक इंस्टिटूट फॉर ब्रोड कास्टिंग डिवल्पमेंट के अध्यक्ष कौन बने हैं, भारत बने हैं, जलवायू परिवर्तन से जुड़े, सिपनोजा पुरुषकार से किसे सम्मानित किया गया, तो डॉक्टर जोईता गुपता को सम्मानित किया गया, नेक्स्ट, G20 पार्लियमेंट स्पीकर समिट की मेजवानी कौन सा देश करेगा तो भारत करेगा, अनात, बच्चों के लिए नई योजना किस राजे ने बनाई है, पहला ऐसा राजे बना है हिमाचल, जिसने योजना शुरू की है, और हिमाचल के सीम कौन है, सुखविंदर सिंग, सुखु, नेक्स भारत के पहले, देखिए, अभी मैंने डिसकस की थी, जब मोदी जी वाला कोशन आया था, ये, किस राजे में हाइटेक स्पोर्ट से रिलेटेड जब मैंने बात की, तो वैसे मैंने कोशन ये बताया था, कि पहले सोलर रूफ साइक्लिंग ट्रेक का हाँ पर किया गया, हैद्रावाद में किया गया, नेक्स्ट, पी-म स्वैम न से पदक किस ने जीता है, तो अंतिमह पंजार ने कदफ ये जो पदक है, वो जीता है, और लासट कोशन है, भारती रिजर्व एंक ने रैपो रखा है, जो आर्बीआ ही है, उसने कितने परतिशत पर रैपो रpower को वैसा-का वैसा ही रखा है, constant रखा है, average के उपर अपर रा वो complete किया, October 2023 का, ये पूरा का पूरा हमारा session रहेगा, current affair का जिसमें आपको मैंने Hindi और 7 notes आपको provide कर दिये, जो कि आप ये PDF हमारी application के उपर download कर सकते हैं Google Play Store के उपर आप जाए, search कीजिए विजेपत government exam preparation आप उस app को download कीजिए या फिर आप हमारी website के उपर जा सकते हैं, www.vijepatheducation.com के उपर आप जाएए हमारी website को visit कीजिए search कीजिए, कौन सा material वहाँ पे आपके लिए help रहेगा, paid courses है, free course है, free का content भी आपके लिए जो है, वो काफी जादा उसमें डाला गया है, लेकिन अगर आप एक silent study चाहते हैं, silent त्यारी चाहते हैं, बिना दुनिया से आप बिना दुनिया में शोर सराबा किया, अगर आप अपनी त्यारी करना चाहते हैं तो आप paid course लीजिए, क्योंकि paid course की खासित ही है, कि सिर्फ आपको लगता है कि आपको ही पढ़ाया जा रहा है, तो paid course उसके लिए जो है, वो काफी much useful आपके लिए रहते हैं, आप paid course लीजिए अगर आप paid course लेते हैं, तो उसके साथ आपका test series जो है, वो आपकी free of course open हो जाएगी, बिलकुल nominal surprise हमने रखा है, आप download कीजिए आपको, website के उपर visit कीजिए, चेक कीजिए कि किस परकार का material हमने वहाँ पर डाला है, इस PDF का जो download का option है, वो आपको हमारे application के current affair के tab के उपर आपको देखने को मिल जाएगा, साथ में हमारी ये video भी आपको साथ में देखने को मिलेंगी, I hope आपको आज की class काफी अच्छी लगी, इससे पहले भी हमने August, September इन दोनों में हिनों के current affair के session जो है, वो upload किये हैं, जल्दी ही आपका हिमाचल का भी current affair का session जो है, वो launch होने वाला है, उसको भी हम live यहाँ से आपके लेके आएंगे, क्योंकि दिसंबर में अच्छाटीसी का exam आपका होने वाला है साथ में PGT के, अब PGT हिमाचल जो आपकी post graduate teacher है, लेक्चरार की post जो भी आपकी निकली है तो उसके लिए भी current affair आपके लिए important है, तो दो paper आपके उस exam में होने वाले हैं उसके लिए भी हमारे session काफी important रहेंगे, तो अगर आपने video को share नहीं किया है तो video को share आप जरूर कर दीजिए notes नहीं बनाए हैं, तो साथ साथ में notes बनाएए, अगर notes नहीं बनाने हैं तो आप app download करके हमारी PDF को download कर लीजिए वहाँ से आप इस चीज का use जो है, वो अपने exam के लिए जो है, वो कर सकते हैं, साथ में अगर आपको monthly current affair की video और अगर आपको monthly current affair की PDF आपको चाहिए, तब भी application में हमने month wise जो है, वो अपने current affair की PDF और video जो हमने upload की हैं, वहाँ से आप उसको easily check कर सकते हैं, वीडियो कैसी लगी, comment करके आप ज़रूर बताएं जल्दी ही मैं आपके साथ एक नई class के साथ चुड़ूँगा, तब तक के लिए आप बने रहें, वीडियो के एजूकेशन के साथ like करें, share करें और चैनल को subscribe करें, धन्यवाज, जैहिन, जैभारत English के मैंने आपको ये